दोस्तों नमस्कार, hindi ki bindi चैनल पर आप सबका स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर प्रदीप प्रसन्न और आप भी प्रसन्न होंगे ऐसा मुझे विश्वास है। तो आइए आज हिंदी व्याकरण, हिंदी भाषा, हिंदी साहित्य में कुछ नई बातें सीखते हैं।
विद्यार्थियों, आज की वीडियो हम बना रहे हैं कक्षा नौ की हिंदी पाठ्यपुस्तक-क्षितिज के खंड काव्य के कबीर पाठ की साखियाँ और शब्द के पाठ से अलावा पाठ्येतर प्रश्न और उनके उत्तर। देखिए, पाठ के पीछे जो प्रश्न दे रखे हैं उनके उत्तरों को लेकर के हम वीडियो पहले बना चुके हैं और पाठ से संबंधित वीडियो हम बना चुके हैं, लेकिन कई बार पाठ से भिन्न भी प्रश्न आ जाते हैं जो अंदर से कुछ प्रश्न बन सकते हैं। हमने कुछ अनुमानित प्रश्न बनाए हैं और उनके उत्तर आपके सामने है, वीडियो में प्रस्तुत कर रहे हैं, तो आप इन्हें भी गंभीरता से पढ़िएगा, देखिएगा। और दूसरी बात यह है कि आप वास्तव में चीज़ों को समझना चाहते हो, उस कक्षा में अंक ही नहीं बल्कि उसको बेहतर तरीके से उत्तीर्ण करके उस पाठ्यक्रम को समझना चाहते हो, तो इस प्रकार के प्रश्न ज़रूर आपको हल करने चाहिए, पढ़ने चाहिए, देखने चाहिए। और इन प्रश्नों से आपको सिर्फ इन्हीं प्रश्नों का उत्तर नहीं मिलेगा, बल्कि पूरे पाठ को समझने के दृष्टिकोण के साथ साथ दूसरे जो प्रश्न है, पाठ के प्रश्न है, उन प्रश्नों को भी हल करने का एक रास्ता मिलेगा। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज की वीडियो। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे निवेदन, यदि आपने hindi ki bindi चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकॉन को जरूर दबाएँ ताकि कोई वीडियो मिस ना कर पाएँ। आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो पहले लघु उत्तरीय प्रश्न ले लेते हैं। पहला प्रश्न है, हंस किसके प्रतीक हैं, वे मानसरोवर छोड़कर अन्यत्र क्यों नहीं जाना चाहते हैं? तो उत्तर है, हंस जीवात्मा के प्रतीक हैं। वे मानसरोवर अर्थात मेन रूपी सरोवर को छोड़कर अन्यत्र इसलिए नहीं जाना चाहते हैं क्योंकि उसे प्रभु भक्ति का आनंद रूपी मोती चुगने को मिल रहा है। ऐसा आनंद उन्हें अन्यत्र दुर्लभ है, इसलिए वहीं रहना चाहते हैं। प्रश्न नंबर दो है, कबीर ने सच्चा संत किसे कहा गया है, उसकी पहचान बताइए। कबीर ने सच्चा संत उसे कहा है जो हिंदू मुसलमान के पक्ष विपक्ष में न पड़कर इनसे दूर रहता है और दोनों को समान दृष्टि से देखता है, वही सच्चा संत है। उसकी पहचान यही है कि वह किसी धर्म संप्रदाय के प्रति कट्टर नहीं होता और प्रभु भक्ति में लीन होता है। देखिए, जो वास्तव में अगर सही मायने में देखा जाए, जो सच्चा हिंदू है और जो सच्चा मुसलमान है वो कट्टर हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि दोनों ही धर्म या फिर और भी धर्मों के जो ग्रंथ हैं, उनमें कहीं पर इस तरह का नहीं लिखा हुआ है कि आप दूसरे धर्म के लोगों को मार दीजिए, दूसरे धर्म के लोगों को कष्ट पहुंचाइए। वहाँ तो सहृदयता है, मनुष्यता है, सहजता है, इंसानियत है, प्रेम है, सहयोग है, ये भाव है सभी में। तो जब इस तरह के भाव होंगे तो आप कैसे किसी दूसरे धर्म के पशु को, प्रकृति को, मनुष्यों को मार सकते हो, काट सकते हो, हानि पहुँचा सकते हो? तो उसमें कट्टरता तो कहीं हो ही नहीं सकती, अगर वो वास्तव में उस धर्म का सही रूप में अनुयायी है तो। और यदि वो आधा अधूरा जानता है तो अधगल अधजल गगरी छलकत जात वाली स्थिति है। अधूरा ज्ञान तो निश्चित रूप से नुकसानदेह होता है। प्रश्न नंबर तीन है, कबीर ने जीवित किसे कहा गया है? किसे कहा है? तो उत्तर है, कबीर ने उस व्यक्ति को जीवित कहा है जो राम और रहीम के चक्कर में नहीं पड़ता है। इनके चक्कर में पड़े बिना व्यक्ति राम राम या खुदा खुदा करते रह जाते हैं, पर उनके हाथ कुछ नहीं लगता है। इन दोनों से दूर रहकर प्रभु की सच्ची भक्ति करने वाले को ही कबीर ने जीवित कहा है। भक्ति के लिए किसी प्रकार के ढोंग न करके वास्तव में सही मन से ईश्वर को याद किया जाए, मनुष्यों की सेवा की जाए, प्रकृति को देखा जाए और उसके साथ भी सह व्यवहार किया जाए, तो वही सच्चा व्यक्ति है और वही जीवित है। प्रश्न नंबर चार है, मोट चून मैदा भया के माध्यम से कबीर क्या कहना चाहते हैं? मोट चून मैदा भया के माध्यम से कबीर कहना चाहते हैं कि हिंदू और मुसलमान दोनों धर्मों की बुराइयाँ समाप्त हो गई और वे अच्छाइयों में बदल गई। अब मनुष्य इन्हें अपनाकर जीवन संवार सकता है। देखिए, कबीरदास मूलतः ये कहना चाहते हैं कि आप अलग अलग धर्म अलग अलग पंथ अलग अलग संप्रदाय के लोग जो ईश्वर को अलग अलग रूप में मानते हैं, ऐसा नहीं है, वो एक ही है। बस ऐसा मान लीजिए जैसे कि गेहूँ को जब आप पीसते हैं, अगर वो मोटा है तो आटा है और ज़्यादा बारीक कर दिया तो वो मैदा हो जाएगा। तो ठीक ऐसे ही आप गेहूँ के ही अंश हैं, ईश्वर, खुदा वगैरह, बस आपको अलग अलग रूप में दिखाई दे रहे हैं, आपने मान लिया है इसलिए आप कह रहे हैं, उसके नाम अलग रख दिया आपने। अगला प्रश्न है, कबीर सुवर्ण कलश की निंदा क्यों करते हैं? उत्तर है, कबीर सुवर्ण कलश की निंदा इसलिए करते हैं क्योंकि कलश तो बहुत महँगा है, परंतु उसमें रखी सुरा व्यक्ति के लिए हर तरह से हानिकारक है। सुरा के साथ होने के कारण सोने का पात्र निंदनीय बन गया है। यानी कि अच्छे व्यक्ति में, अच्छी वस्तु में कोई गलत चीज़ रखी है, बुरी रखी है, तो वो भी उसके प्रभाव से बुरी ही बन जाएगी। ऐसा नहीं एक स्वर्ण में यदि सुरा है तो उसको भी पी लीजिए आप।
इसलिए व्यर्थ है, बेकार है, इसलिए उसकी निंदा की गई है। प्रश्न नंबर छः है कि सुवर्ण कलश किसका प्रतीक है, मनुष्य को इससे क्या शिक्षा ग्रहण करनी चाहिए? उत्तर है, सुवर्ण कलश अच्छे और प्रतिष्ठित कुल का प्रतीक है, जिसमें जन्म लेकर व्यक्ति अपने आप को महान समझने लगता है। व्यक्ति तभी महान बनता है जब उसके कर्म भी महान हों। इससे व्यक्ति को अच्छे कर्म करने की शिक्षा ग्रहण करनी चाहिए। प्रश्न सात है, कबीर मनुष्य के लिए क्रिया कर्म और योग वैराग्य की को कितना महत्वपूर्ण मानते हैं? उत्तर है, कबीर मनुष्य के लिए क्रिया कर्म और योग वैराग्य को महत्वपूर्ण नहीं मानते हैं, क्योंकि मनुष्य इन क्रियाओं के माध्यम से ईश्वर को पाने का प्रयास करता है, जबकि कबीर के अनुसार ईश्वर को इन क्रियाओं के माध्यम से नहीं पाया जा सकता। ईश्वर को बस आप सही मन से सही काम करते रहें, ईश्वर आपको मिल जाएँगे। अगला प्रश्न है, मनुष्य ईश्वर को क्यों नहीं खोज पाता है? तो उत्तर है, मनुष्य ईश्वर को इसलिए नहीं खोज पाता है क्योंकि वह ईश्वर का वास मंदिर, मस्जिद जैसे धर्म स्थलों और काबा काशी जैसी पवित्र मानी जाने वाली जगहों पर मानता है। वह इन्हीं स्थानों पर ईश्वर को खोजता फिरता है। वह ईश्वर को अपने भीतर नहीं खोजता, भीतर नहीं तलाशता, इधर उधर ज़्यादा दौड़ता है, इसलिए उसे ईश्वर नहीं मिल पाते हैं, वह भटकता रहता है। कबीर ने संसार को किसके समान कहा है और क्यों? कबीर ने संसार को श्वान रूपी कहा है, क्योंकि जिस तरह हाथी को जाता हुआ देखकर कुत्ते अकारण भौंकते हैं, उसी तरह ज्ञान पाने की साधना में लगे लोगों को देखकर सांसारिकता में फंसे लोग तरह तरह की बातें बनाने लगते हैं। विज्ञान के साधक को लक्ष्य से भटकाना चाहते हैं। ये जो भटकन वाली स्थिति है निश्चित रूप से अनेक जगह पर है, और लोग अपनी साधना को पूरे किए बिना ही जो लोग भटकाना चाहते हैं उनकी भटकन में फंसकर रह जाते हैं और अपने लक्ष्य तक नहीं पहुंच पाते हैं। इसलिए आप तय कीजिए आपको क्या करना है और जहां तक पहुंचना है वहां तक पहुंचिए, बिना लोगों की परवाह कीजिए। बस शर्त यह है कि आपका जो रास्ता है, जो साध्य लक्ष्य है, वो सही होना चाहिए। सही का मतलब यह है कि आप निज स्वार्थ के लिए किसी दूसरे का नुकसान अहित करने के लिए कुछ काम कर रहे हैं और उसी को अपने लक्ष्य निर्धारित कर रहे हो तो वो गलत है। अगला प्रश्न है, कबीर ने भान किसे कहा है, उसके प्रकट होने पर भक्त पर क्या प्रभाव पड़ता है? उत्तर है, कबीर ने भान सूर्य यानी कि ज्ञान को कहा है। जिस तरह से भानु सूर्य उदय होता है तो तम समाप्त हो जाता है, अंधेरा खत्म हो जाता है, प्रकाश उजाला फैल जाता है। तो ऐसे ही जब व्यक्ति को ज्ञान होता है तो अज्ञानता का अंधकार दूर हो जाता है। ईश्वरीय ज्ञान प्राप्त होने पर मनुष्य के मन का अंधकार दूर हो जाता है। सभी प्रकार की उसकी शंकाएँ समाप्त हो जाती हैं। जो अस्पष्टता, जो दुविधा, जो द्वंद्व उसके मन में था, वो सब दूर हो जाता है। सब एकदम सुंदर स्वच्छ दिखता है उसको। फिर इस अंधकार के दूर होने से मनुष्य के मन में कुविचार हट जाते हैं। वह प्रभु की सच्ची भक्ति करता है और उस आनंद में डूब जाता है। अब कुछ दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, स्पष्ट कीजिए कि कबीर खरी खरी कहने वाले सच्चे समाज सुधारक थे। कबीर वास्तव में कवि बाद में समाज सुधारक पहले माने जाते हैं, तो किस रूप में, इस प्रश्न के आधार पर हम उसका उत्तर देते हैं। कबीर ने तत्कालीन समाज में व्याप्त कुरीतियों और बुराइयों को अत्यंत निकट से देखा था। उन्होंने महसूस किया कि सांप्रदायिकता, धार्मिक कट्टरता, भक्ति का आडंबर, मूर्ति पूजा, ऊंच नीच की भावना आदि प्रभु भक्ति के मार्ग में बाधक हैं। उन्होंने ईश्वर की वाणी को जन जन तक पहुंचाते हुए कहा, मोको कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में। इसके अलावा ऊंचे कुल में जन्म लेकर महान कहलाने वालों के अभिमान पर चोट करते हुए कहा, सुवर्ण कलश सुरा बना भरा साधु निंदा सोए। इससे स्पष्ट होता है कि कबीर खरी खरी कहने वाले सच्चे समाज सुधारक थे। समाज को सही मार्ग पर लाने की चेष्टा करते थे, प्रयास करते थे। कविता में कवित्व कह करके कविता में चमत्कार पैदा करने का उनका कोई प्रयास नहीं था, बल्कि कविता उनके लिए एक साधन थी, साध्य नहीं कि इस साधन इस माध्यम से लोगों तक अपनी बात पहुंचाई जाए। कला थी वो एक। ज्ञान की आंधी आने से पहले मनुष्य की स्थिति क्या थी, बाद में उसकी दशा में क्या क्या बदलाव आए, पठित शब्द के आधार पर लिखिए। उत्तर है, ज्ञान की आंधी आने से पहले मनुष्य का मन मोह, माया, अज्ञान, तृष्णा, लोभ, लालच और अन्य दुर्विचारों से भरा होता था, उन्हीं में फंसा रहता था। वह सांसारिकता में लीन था, इससे वह प्रभु की सच्ची भक्ति न करके भक्ति का आडंबर करता था। ज्ञान की आंधी आने के बाद मनुष्य के मन में अज्ञान का अंधकार और कुविचार दूर हो गया। उसके मन में प्रभु ज्ञान का प्रकाश फैल गया। वह प्रभु की सच्ची भक्ति में डूबकर उसके आनंद में सराबोर हो गया। तो ज्ञान एक ऐसी ज्योति है जो जिसके मन में प्रज्वलित हो जाती है तो सभी प्रकार का अंधेरा दूर करने का प्रयास होता है और दूर हो जाता है। ये चमत्कार उसमें पैदा होता है। तो विद्यार्थियों, ये थी आज की वीडियो। पाठ से अलग प्रश्नों के उत्तरों को लेकर के हमने बनाई। आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएँ।
वीडियो आपने पूरी देखी, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करते हैं वीडियो आपके लिए लाभान्वित होगी। बहुत सारे विद्यार्थियों ने हमसे कहा था कक्षा नौ का खंड काव्य वाला जो अंश है वो आप प्रारंभ कीजिए पहले, तो हमने उससे संबंधित वीडियो बनानी शुरू कर दी है। आप इनको देखिए और इनसे लाभ लीजिए और अध्ययन कीजिए और अपनी कक्षाओं में तो उत्तीर्ण करें ही, साथ ही साथ आप अपने परिवार, समाज और देश में भी बेहतर तरीके से उत्तीर्ण करें, ऐसी आशा है। वीडियो यदि आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आपके मन में कोई सवाल, कोई जिज्ञासा, कोई प्रश्न हो तो कमेंट्स के माध्यम से बताइए, हम उसका समाधान करने का प्रयास करेंगे। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।